नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का फिर एक बार नए वीडियो में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं सहजन के बारे में, जिसे देश के अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसा कि सहजन, मूंगा, moringa, शौगा, मुनका और इसको इंग्लिश में ड्रमस्टिक के नाम से भी जाना जाता है। तो किसान भाइयों, आज हम जानकारी लेने वाले हैं सहजन की खेती के बारे में। दोस्तों, सहजन की बात की जाए तो हमारे शरीर का विकास होने में जितने भी न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है, वो सभी न्यूट्रिएंट्स सहजन के पौधे में कई गुना ज़्यादा मौजूद होते हैं। जैसे पालक से 25 गुना ज़्यादा कैल्शियम सहजन के पत्तियों में पाया जाता है और केले से 10 गुना ज़्यादा, गाजर से 12 गुना ज़्यादा और दूध से 15 गुना ज़्यादा कैल्शियम सहजन के पत्तियों में पाया जाता है। इसीलिए सहजन को न्यूट्रिएंट्स का राजा भी कहा जाता है। दोस्तों, हमारी बॉडी का अच्छा विकास होने के लिए जितने भी पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, वो सभी सहजन की फसल में मौजूद है। इस कारण से इसकी मार्केट में डिमांड हमेशा रहती है। अभी मार्केट में सहजन की इतनी डिमांड है कि सहजन के पत्तियाँ, फूल, इसके तने से लेकर फूलों तक टोटल इस पौधे के पार्ट बिकते हैं, जो कि कई तरह के आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, सहजन का निर्यात बहुत होता है। सहजन एक ऐसी फसल है जिसकी खेती करने के बाद किसान कई तरीके से पैसे कमा सकते हैं। सहजन के पौधे का प्लांटेशन करते ही तीन से चार महीने में हम इससे आमदनी लेना शुरू कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी आमदनी इससे ली जा सकती है। सहजन के पौधे से तीन से चार महीने में हम सहजन के लीफ का काम कर सकते हैं और सहजन के पौधे जैसे ही छः से सात महीने के हो जाते हैं तो हम इसकी जो है फलियों का हार्वेस्टिंग करके मार्केट में बेच सकते हैं। किसान भाइयों, सहजन की खेती दो कारणों से की जाती है। सहजन के फलियों का उत्पादन लेने के लिए सहजन की खेती की जाती है। दूसरा, सहजन के पत्तियों का उत्पादन लेने के लिए भी सहजन की खेती की जाती है। ये आपको चयन करना होता है कि आपको सहजन की खेती किसका उत्पादन लेने के लिए करना है। किसान भाइयों, सहजन की खेती करने के लिए मार्केट में कई सारी वैरायटियाँ उपलब्ध है। इनमें किसानों में काफ़ी प्रसिद्ध वैरायटी की अगर हम बात करें तो इनमें Rohit one, Odissi one, Odissi two, Odissi three, P K M one, P K M two, P K M three, इन वैरायटियों का किसानों में काफ़ी क्रेज़ है। किसान इन वैरायटियों का चयन करके सहजन की खेती करने में हमेशा उत्सुक रहते हैं। अगर आप भी सहजन की खेती करना चाहते हैं तो इनमें से कोई भी एक वैरायटी का चयन करके सहजन की खेती कर सकते हैं।
मैंने जो भी वैरायटियों के नाम लिए हैं, ये सभी वैरायटियाँ साल में दो बार फल देती है और इनके फल काफ़ी चमकीले और ग्राहक को आकर्षित करने वाले फल होते हैं, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये जो आप वैरायटी देख रहे हो ना, ये वैरायटी रोहित वन की वैरायटी है और इसका प्लांटेशन करके अभी लगभग छः महीने का समय हो चुका है और इसकी जो है फलियाँ अभी हार्वेस्टिंग के स्टेज पर आ चुकी है। तो बात करते हैं कि आ, मुझे कई सारे किसान कमेंट करके पूछते हैं कि भाई आपके पास सहजन के बीज मिलते हैं क्या, हमको सहजन के बीज चाहिए। तो उन सबको मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको सहजन के बीज लेना है तो आप अपने तहसील लेवल पर या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जाके इसके बारे में पूछताछ करिएगा। आपको डिस्ट्रिक्ट या तहसील लेवल पर सहजन के सभी वैरायटियों के बीज बड़ी ही आसानी से मिल जाएंगे। अगर आपको अपने तहसील या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सहजन के बीज नहीं मिलते हैं तो आप अपने एरिया में जो भी किसान sahjan ki kheti कर रहे हैं उनसे आप कांटेक्ट करके उनके पास से सहजन के बीज लीजिएगा। और किसानों के पास से सहजन के बीज लेने से एक फ़ायदा ये भी होता है कि आप sahjan ki kheti के बारे में उनसे पूछ पूछताछ भी कर सकते हैं कि भाई ये वैरायटी किस तरह से ग्रोथ करती है, इसके ऊपर शुरुआत में कौन-कौन से रोग आते हैं, जैसे विभिन्न प्रश्न आप उनसे पूछ सकते हैं, वो आपको इसके बारे में आपकी भाषा में आसानी से समझा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो यदि पसंद आता है तो भाई प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो भाई प्लीज़ इस वीडियो के नीचे राइट साइड में आपको लाल कलर में एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा के भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बाजू वाली घंटी को भी प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।